Hello everyone, this is jaikol here. आज आपको पता चल गया होगा किस विषय में बात करने वाला हूँ, पर बात करने से पहले चलिए एक सवाल आपके समक्ष। क्या आपने कभी सोचा है कि यूज़र इंटरफेस के अंतर्गत डैशबोर्ड, डैशबोर्ड कंट्रोल्स में लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड तो हम लोग देख लिए थे, ये कोऑर्डिनेट्स क्या है, और दूसरी बात यह है कि इन तीनों को हम सेलेक्ट करके जब वापस आते हैं तो हमारे डैशबोर्ड में क्या प्रभाव पड़ता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जिस प्रकार हम लोग लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड को हमने ऑन किया था, यहाँ पर दो अलग-अलग भाग बन गए हैं। साथ ही साथ कोऑर्डिनेट में भी यहाँ पर सेम वही डाटा आ रहा है। एक ही चीज़ को दो बार प्रदर्शित करने का क्या कारण है? तो इसका जवाब यह है कि किसी क्षेत्र का एक लोकल कोऑर्डिनेट सिस्टम भी होता है, उसके लिए यहाँ पर ये कोऑर्डिनेट दिया गया है। भारतवर्ष में Indian grid system चलता है, उस Indian grid system को भी आप इसमें प्रदर्शित कर सकते हैं बखूबी रूप से। और इसको कैसे सेटिंग करते हैं चलिए आज जानते हैं। यहाँ पर मैंने अपने मोबाइल को मिरर किया हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं जिस प्रकार से अभी मैं फ़िलहाल अपने कार्य क्षेत्र पे हूँ और यहाँ का जो कोऑर्डिनेट्स है यहाँ पर इस प्रकार से दिख रहा है। तो इसी प्रकार से आप लोग भी अपने अपने मोबाइल पर किस प्रकार से Indian grid system को ला सकते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर लैट लॉन्ग का डाटा है, इसे भी आप प्रदर्शित कर सकते हैं। इसके सेटिंग्स को समझने के लिए सबसे पहले हमें वो जानना होगा कि प्रोजेक्शन क्या है, ग्रिड क्या होता है और डेटम क्या होता है। Indian grid system आप जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे देखेंगे एक दीप प्रधान का इस प्रकार से एक वेबसाइट खुलता है। इसमें आप इसके डिटेल्स के बारे में पढ़ सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए कि आप कौन से जोन से बिलोंग करते हैं और उस आधार पर आपका वो जोन आपको समझना होगा। जम्मू कश्मीर के ऊपर जो भी जोन है वो जोन ज़ीरो है और इसके ठीक नीचे देखिएगा लद्दाख और जम्मू के अलावे पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, राजस्थान के उत्तरी क्षेत्र तक यहाँ पर आपका जोन वन ए पड़ता है। जोन वन बी जो है इसके जस्ट पूरब यानी कि तिब्बत के आसपास का हिस्सा जो है यह जोन वन बी में पड़ता है। जोन टू ए में ज़्यादातर मध्यवर्ती राज्य आते हैं, जिसमें मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश इस प्रकार के क्षेत्र यहाँ पर हैं, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। जोन टू बी ये जो है यह नॉर्थ ईस्ट कंप्लीट और बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़ का कुछ हिस्सा इसमें रखा गया है। जोन थ्री में महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्से, तेलंगाना के कुछ हिस्से हैं।
जोन फोर ए में तमिलनाडु, केरला, ये सारे राज्य इसमें आते हैं। जोन फोर बी में अंडमान निकोबार के द्वीप समूह इसमें शामिल हैं। तो फिलहाल इतना समझा जाए कि ये जो जोन्स हैं, अलग-अलग जोन्स, एक्चुअली भारत काफ़ी बड़ा भूभाग है और इस भूभाग को समतल दिखाने के लिए कोई एक जोन में इसको बांटना संभव नहीं है। तो ज्योग्राफिकली ये काफ़ी डिस्टॉर्टेड होता अगर एक ही प्लेन में इसको दिखाया जाए, और उसको कम रखने के लिए, एरर कम आने के लिए ही इसको अलग-अलग जोन्स में बांटा गया है। तो जोन टू बी में मैं यहाँ पर, चूँकि इस क्षेत्र से मैं बिलोंग करता हूँ, तो जोन टू बी का मैं सर्च करता हूँ इसको गूगल पे, इसका कोड क्या है, इंडियन जोन टू बी, इस प्रकार से मैं सर्च करता हूँ। तो देखिए कि इसमें E P S G code क्या आता है, यानी कि चौबीस तीन सौ अस्सी हमें ये हमको एक कोड प्राप्त होता है। इस कोड को OruxMaps में आपको कैसे फीड करना है इसको चलिए देखते हैं। तो जब भी हम ग्लोबल सेटिंग्स में जाइए, यूनिट्स में जाइए, यहाँ पर क्या है कि आपको कोऑर्डिनेट सिस्टम यहाँ देखिए सेकंड्स दिया हुआ है। आप इसको क्या कीजिएगा, यहाँ पर चेंज कर लीजिए कस्टम ग्रिड, यानी कि हमारा जो कोऑर्डिनेट्स वहाँ दिखेगा वह ग्रिड अब कस्टम ग्रिड दिखेगा। कस्टमाइज़ करने के लिए आप यहाँ पर क्लिक कीजिए। सबसे पहले E P S G code को आप सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। E P S G code का नंबर हम लोग वहाँ से देख चुके थे 24380, और इसको ओके कीजिए। ओके, इसे ओके करने के उपरांत आप यहाँ पे ओके बटन पर दबाइए, क्लिक कीजिए और वापस आइए। यहाँ पर आपको ग्रिड दिखना चाहिए। यदि ग्रिड आपने इनेबल किया है तो दिखना चाहिए, अन्यथा आप यहाँ से शो ग्रिड ऐसा कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर इस प्रकार से आपको ग्रिड दिखाई देना प्रारंभ हो जाता है, पर इसमें एक्यूरेसी की कमी है। यहाँ पर मैंने एक मैप लिया है जो जिसमें पहले से ही ग्रिड इस पर बना हुआ है। इसको आप एक्यूरेसी समझने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं कि पूर्व से जो बने हुए लाल रंग के जो खाने हैं, जो खांचे हैं, वह हमारा जो ग्रिड है इससे थोड़ा अंतर है। इसको सटीक मिलाने के लिए क्या-क्या सेटिंग करना है, आ, इसके लिए मैं चलिए सेटिंग बताता हूँ। तो सबसे पहले चलते हैं ग्लोबल सेटिंग्स में, यूनिट्स में जाएंगे। यूनिट्स में आप कस्टम ग्रिड जो एक्सपेरिमेंटल है इसमें E P S G code को यूज़ मत कीजिए। इसमें एक और पैरामीटर है प्रोजेक्शन 4, इसे भी मैं फ़िलहाल अभी यूज़ नहीं कर रहा हूँ। कस्टम पैरामीटर्स आप यहाँ पे पैरामीटर को खुद सेलेक्ट कर सकते हैं। ये जो डेटम है हम लोग का W S G eighty four, ये ग्लोबल डेफिनेशन, इसी को रखना है। और प्रोजेक्शन में आप इसको lambert conformal conic इसको यूज़ कीजिए।
Origin जो लैटिट्यूड Origin है इसका है 26, लॉन्गिट्यूड है 90। स्टैंडर्ड पैरेलल, ये Standard Parallel1 और पैरेलल 2 ये वेरिएबल है, आप अपने अपने जोन के हिसाब से इसको आप चेंज करना है इसको। यहाँ पर एक पीडीएफ है जहाँ पर आप देख सकते हैं कि झारखंड का पैरामीटर्स इस प्रकार से यहाँ दिया गया है। आप भी अपने स्टेट के लिए यहाँ पर दिए गए जो भी डेटा है इससे आप अपना पैरामीटर्स देख लीजिए। जैसे कि बिहार का यहाँ पर दिया हुआ है और अरुणाचल प्रदेश का यहाँ पर इस प्रकार से दिया हुआ है। ये S P one, S P two क्या है, ये ये S P one standard parallel one और S P two standard parallel two. Scale factor यहाँ पर संबंधित राज्यों के यहाँ पर Scale factor दिए हुए हैं। यहाँ से मैंने आ, वो Scale factor लिया है। झारखंड का इस प्रकार से दिया हुआ है। तो इस प्रकार से एस पी वन और एस पी टू के वैल्यू को आप अपने ट्रायल एंड एरर मेथड से आप चेक कीजिए क्या वो सही है नहीं है, और इस प्रकार से आप अपना डाटा को जैसे ही सेट करते हैं उम्मीद है कि आपको यह काम कर जाएगा। Standard Parallel1 में आप इसको रखिएगा बाईस दशमलव पाँच छः, Standard Parallel2 में अट्ठाईस दशमलव सात, Scale factor zero point nine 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 seven ninety eight seven fifty four, ये, ये Scale factor है यहाँ के लिए। False ईस्टिंग यहाँ से आप ले सकते हैं। False नॉर्दिंग को भी कॉपी कर लिया, पेस्ट कर दिया यहाँ पे, और ये हमारा डाटा कंप्लीट हो गया है। तो यह जो पैरामीटर्स है यह जोन टू बी का है। आप अपने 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 जोन के लिए अलग-अलग पैरामीटर हो सकता है, उसको आप लोग चेंज कर लेंगे। और इस प्रकार से यहाँ ओके कीजिए। ओके करने के बाद वापस आइए और इस प्रकार से जो भी आप देख पाएंगे यहाँ पर वेरिएशन बहुत कम है। इस प्रकार से हम लोग Indian grid system को हम लोग पुट कर सकते हैं। हमारे मोबाइल पे आ, अन्य प्रकार के भी Indian grid system पर आधारित सॉफ्टवेयर हैं, जैसे दिशा, ये आप लोग जानते होंगे। इस पे इस पे जो रीडिंग आ रहा है तो यह जो डाटा है, और एक दूसरा एप्लीकेशन और है इन ग्रिड करके, यहाँ 625 है और 234 है, जबकि यही चीज़ इसी इसी लोकेशन पे मैं यहाँ पे हूँ, 223 है यहाँ पे और 628 है यहाँ पे। मैं इतना दिखाना चाहता हूँ कि इन दोनों के बीच में जो भी डेटा है इसी के आसपास मेरा भी डाटा है, मतलब OruxMaps में भी यही डाटा लगभग है। 627, ये अगला दो डिजिट को ओमिट करना है, 627, और यहाँ पहला डिजिट को ओमिट करना है 233। इस प्रकार से यह जो डाटा है दिशा और इन ग्रिड दोनों से ही ये आ, मैच करता है। तो इस प्रकार से आज हम लोग देख पाए कि Indian grid system को OruxMaps में कैसे फीड करते हैं। I think आपको ये पसंद आया होगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।